सोचल मीडिया पर जैन समाच के सबसे लोग प्रिय जैन न्यूस चैनल को बनाने वाले चैनल महालश में की ओर से आप सभी को तीन नवंबर आप सभी को साधर जैनिय साथ 2548 वे अमारे 24 वे तीन तकर महावस्वामी की जीगे मोश्ट कर दिवस की पूर संध्या पर बहुत-ब एक मंगल शुक्काम नहीं सभी के जीवन में स्मृद्धिया है सुख आए शांति है पर्यावन हित्मेत्री बने हम हम वासली और प्रेम की रसधा हरे छोड़ सके हम आपस में वैमनेस से खतम कर हम उस मार्क पर चर्ट के जो संत और सादू हमें आज बताते हैं वही मावीर क लाल लगुनंदन आज हमें दिखाते हैं कि कभी किसी का बुरा मत करो यह पंचम काल है यहां पर दुख और सुख का पया चलता रहता है अगर आज तुम्हारे पास सुख है तो ध्यान रखना कल दुख भी आएगा और जब दुख आया है तो वह सुख भी आएगा ऐसी संथ अपने ही अपनी बात बताने वाले देश को समाज को लाको करोड को बताते बताते खुद इस कदम के और चल देते हैं तो सचमुझ समाज के लिए चिंदा की बात है सचमुझ तीस अक्टूबर दो होजारी किस आचारेशी विमद सागर जी इन दोर के अंदर यह घटनाएं घटी है छे घटनाएं और पांच का अतीत यह कहता है कि आत्म हत्या और सुसाइट के अगर पुलिस ने फाइल बंद कर दी हम नहीं चाहते कि छटी बार भी ऐसा हो और फिर यह शक्स होते हैं और हम शुरुवात करते हैं विस सारे घटना क्रम के ओपर परदा परदा खोलने की कोशिश करते हैं शुरुवात में 30 अक्टूबर 2020 के साएं 5 बजे की घटना साड़े पांच बई तक सूसना मिल जाती है उनके जेश्ट बाहियों परीजनों को श्री संतोश शुषी को सागर में वहाँ से आते हैं 31 00 till Maryle day देखते हैं वह बात करते हैं शचाए करते हैं और फिर वही करके है कि मेरे इसloo जीवन के छोटे भाई जिसे मैंने जीवन से बच्पन से पाल कर बढ़ा किया और पास में जब उनको मैंने 1998 में समाज के सामने दिख्षा देने के बाद सौंप दिया अब है उनका ये घर नहीं उनके सारे घर हो गए और तब है 12 फुट उची छट के पास पंके में नाइलों दिरस्ती का फंदा बना कर लटक सकता है और एक बार कोशिश करके एक गाठ बान कर आप भी देख लीजीगा यही दावा नहीं करते हुए वैं और भी करते हैं कि उनके विरोध में कुछ लोग इखटे हुए या कुछ संथ भी प्रकर हुए हैं उन्हें इस तरह के कई देखिए वो चिठी में क्या लिखते हैं दौर पहुचने के तुरंत बाद घटना के पूर्ण जानकरी किये बिना लोगों परीजनों से चर्चा किये बिना छोटे बहाई के प्रती अधिक वातसल्य होने के कारण उत्तेजना में मेरे द्वारा घटना के संबंद में कुछ शंकाएं जताई गई थी मैंने उनकी जाच की मांग की थी सादू संथ अपनी तपस्या के दोरान कई मंत्रों आदी का जाब अनुष्ठान करते रहते हैं जिससे देवी देवता प्रकट होते हैं मंत्रों चार करने वाले पर हावी हो जाते हैं हो सकता है कि ऐसा ही कुछ हु हो लोगों से संपर्क करने मिलने पर घटना के संबंद में मुझे जानकारी मिली जिससे मैं घटना से अवगत हुआ स्थान ये पुलिस प्रशासन की चानवीन से मैं पूरी तरे संतुष्ठ हूं घर आने पर बड़े बुड़ों से चर्चा के बाद मुझे इंदोर के किसी व्यक्ति या संस्था पर कोई शक नहीं है मेरे घ्रैस्त आश्रम के छोटे बाई आचारे विमन सागर की मिर्ट्यू के संबंद में मुझे एक मेरे परिवार को कोई शक नहीं है आगे हम कोई जांच नहीं चाहते आपने पड़ा आखिर उन्होंने कैसे का कि मंत्रो चार करकर देवता आ जाते हैं और कहीं वही नुकसान करते हैं बहुत बहुत घूमने वाली है क्योंकि यह बात आज तक सामने नहीं आई ना किसी समाज वाले हमने कहीं उसे पता करा यह घटना कहीं नहीं है उन्होंने य अपनी एप्लिकेशन सरकार पुलिस से वापिस ले ली तो एक चिंता आती है कि जांच की फाइल के उपर सूसाइड लिकर उसे बंद तो नहीं कर दिये जाएगा पिछले तीन सालों में पांच वाकिये चैनल महलश में देख चुका है 2018 से इस तरह नजर रखा हुआ है पर ना कोई संद के सामनी के पास आता है न संद के सहयोग करने के जांच के लिए आगे आता है न समाज आता है न संद का परिवार आता है कोई नहीं आता है वह कहता है कि अंतिम करिया होने के बाद फाइल को बंद कर दिये जाता है पर इस बा सार हो जाते हैं कौन है इसके पीछे दोशी समाज हैjut या कुई संत है Τया कोई ओर है इस मारे हमने सीधा बात की के there going क्या बन तो नहीं। जाएगी जाज क्या यहीं रुक तो नहीं संतोष जैंजी उन्होंने अपना जो लेटर था वो वापिश ले लिया हमारा अन्रो दिया कि उसके हमारी जांच पर कोई फरक तो नहीं पड़ेगा ना उनके एलिगेशन से कोई परक पड़ रहा है उना लेटर वापस लेने परक पड़ रहा है जी दूसरी बाइट भी नहीं करा था कि आप आके जांच करूं अच्छा सागर में थे जी जी मर्ग हुआ हासी हुई तो हम जांच करने पहुंचे उनके नोते की जरूत नहीं है पना उनके टिनाय करने की जरूत है दूसरी बात भाई तब यह थी हमारे नोत था जी दूसरी बात यह थी इस पोस्ट माटरा रिपोर्ट आ गई होगी और सम्मतर उसमाच का हो किसी भी धर्म का हो लेकिन वह नहीं करता है उसके ओपर इतना प्रेशर बना दी जाता है चाह जिना कहीं हम उसे कहते हैं he has done something wrong कुछ गलत किया है उसने हमारा यह है कि हमारी पुलिस से विनमर अनोदी है कि उसमें जांच ऐसी हो जाए जिसे हमारे कोई भी हिंदु धर्म का हो वैशनम का हो सिख का हो जैन का हो आगे सादू इस तरह से प्रताडित नहीं हो किसी समाज मे हम यह आपने चाहते हैं तो मैं भी जांच कर दो जी इसके लिए तो मैंने आप से कहा जी कि उनके एलिगेशन लगाने से कुछ नहीं होता जी और उनके कोई पतर देने से वापस करने से कुछ नहीं होता जी केस अपने फ्लो में चलेगा अपने फैक्स के साथ चलेगा अप जब तक कहीं किसी कॉंक्रीट उसके नहीं जाएंगे जब तक हम किसी को कुछ अफिशली नहीं बोलते हैं तरफ संत की घरमा एक तरफ उन से जुड़े कोई लोगों का है समाज का है जुगी बिल्कुल इसलिए हमारा फिर विनमरूद यही है कि जाच इस तरह से निश्पक्स अरो रोज ना भी करो तो मैं मेरी काम करूंगा ोजे कोई पारड़ते हैं जिसी पर लगाता है तो मुझे फरन पर नहीं करता मुए परण नहीं हुरते हैं अब उस दिन की बात करते हैं 30 October 2021 प्राते 9 बचे अचारिश्य के प्रवचन रोज की तरह होते हैं उसी अंदाज में उसी मदमान आनद करते हुए सब को प्रवचन सुनाते हैं गुणों के प्रती, गतियों के प्रती वातसले के साथ, प्रेम के साथ, सोहार्थ के साथ और उसी अपने अंदाज में अरे लेखन के भी धनी थे और वचन के भी धनी ऐसी शैली बोलने की हर कोई मंत्र मुक्त हो जाता था हमने कई जगे बात करके पता भी चला और उन्हों के इसी तरीके बास फिर आनन्द यात्रा हुई हर कोई खुश ना माथे पर शिकंत है ना माथे पर टेंशन है कोई पसीना नहीं है कोई चिंता नहीं है क्योंकि जेव में कुछ नहीं है ना अंटी है ना शंटी है ना कोई परिग्र है ना कोई थाम है बिल्कुल मुस्करातिर है फिर ऐसा फिर आहर के बाद चले और आहर के बाद ऐसा क्या हो गया जब एक कमरे के और बड़े थे यानि 12 बज़े से लेकर 5 बज़े तक चाह घटने करम हुआ यह हमने बात किये उनके सेवाधर अनिल से जो 9 साल से उनके साथ है कहीं किसी संपर करना हो अनिल फोन मिला के बात करता है जो आचारिशी कहते है कोई काम होता है अनिल से कहते हैं कहीं जाना होता है अनिल को बताते हैं कुछ करना होता है अनिल को बताते हैं यानि सारा राज़दार अनिल है इसे बड़ी मुश्किल से बात हो भाई और उसने घटना करम बता है 12 बजे से 5 बजे तक क्या हुआ था उस दिन वह पूरा आपको बताता है और पर इसमें एक प्रश्ण चिल जाता है कि 12 से पॉनिदों के बीच में ऐसा क्या हुआ कि आचारेशी इस जगे पर इस घटना करम के अंदर वहां तक पहुँच गए सुनिए ज़रा अनिल से बात वह पाच गंटे दूसरे माल जी नहीं चाहा करने के बाहते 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 आ करने क फौर ने तो हम दो अपने कमरी में थिंस हों आपकों कॉनपर गष्ञे तो अंद्यार सब तिन लोग फितों जुकशु को बाद侏 दोधी पट्ता पेने थे भी लोग में दोधितों है क्टिक है एस ताइको गयो तो घ्रम सभाध बाराव भी आसपास खुलाता अब अध्यक्स समाज के अध्यक्स हो आज कोई कारी कर्यों के चाहचा चाल दिए या कोई चाहचा हो तो क्या मानुद नो टाइचा करके आज अपने सामावी बैठिगें अंदर यह कितने मजे कि sepaj stay hi सभा 12 बाजी की बाइरवे थो लगए लूग के लुग के शान पे शान्तीऊ रूचा रहते हैं उसर्ट चन्ह के तरह हुई у बाणा बाटा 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 की जिब सब चायचा हैं अपने कमरे में जाके शोगे हैं, ठीक है, शोगे तो गुरु जी आये हमारे कमरे में पॉने दो बजी आए, अचारे शी आये, हम अपने कमरे में आये, अचारे शी आपने कमरे में आये, अचारे शी आपने कमरे में आये, अचारे शी आपने कमरे में आये, दिन में, दिन में कि दिन की बात है न, हम पूंत फे एंश, कहने हम को आभाजी क्याने मैं, क्ल किसी का कोई के बाहसिट अवन नहीं गों नहीं हमनी कोई की पोन नहीं आए कि वह ब्हुन भून अगकर दो तिन फोन लगाओं तो हमने फोन लगाए एक तुल्सी नंगर की तुल्सी नंगर की ठीक है तो उनने बोला कि बूलो कि दिनों गया आई नहीं है और आउ तो दो चारजर नहीं आओ और जैसंतने आउ पदार हों तो नहीं है पांच से उचे की पीच में हम लोग बजार से लोट की आ रहे हैं तो इसके बाद उनने की तर अपना चारग वजे आज शाम को ब्यार हो सकता ख़भय आ रही होगा तो कर सॉबह ब्यार होगा कहा के लिए? यह जगय कोश लिए लिए तहां के लिए? ठीक है हमने ठीक है अतने पूछा हमने इतने जल्लिके हो भिया अपनों तो यहां से सीधा गुमास्तर नहीं जाना है तीन टारिक को कि ये यहां क चार दिन का था तो टीन चार दिन हो गए हैं aujourdहычно दो टीन दिन का है तो कहींatra की है भी में हुई हृई थीक दिर भी में पहने खक करो चैज दे कर लंग थिर के प्छी पंख बनाया रहा है तो उमने पूछा हमने इस अच्छा एक है तो तुम्हाले कमरे में बंदर है तो तो कमरे बंदर है तो कुछ शरीवयनी कुलता नी हो थे या थकान हो तो लेट जाते कुछ भी है, वह तो जब्चा करते थे जैसे बारा से तीन तक उनका बंद रहता था, शक्रमास्तानगर में, आधा कोई जिसे साथ भी आजा तो पन्याबार देरी तो उनने डेट खोल दिया, ठीक है, तो इसका जो हो गया, फिर इसका डेट बंद रहा, फिर समाज के लोग आई, इतने बजे के बाते हैं, धाई हैं दे आए, तो उनने बोला भी आचासी कहा है, हमने आचासी अंदर कमरे में कहले बिहार करना था, हमने बिहार करना था, हमको आचासी ने संके दे रिया है, आज साम तक निकलेंगे, आज निकलेंगे, कल सुबह निकलेंगा, हमने सामान पेक कर लिया है, ठीक है, गुरू वाल लिया। यह हो गया। तो हमने अपने संतु अंकल को लगाया। यह को ने है। अपने को पून दे हमाई 20 साल से दोड़े गुरू जी से पूरा। संतो शंकल जी। हां संतु जैन उज्जन वाले। ठीक है। तो उनको पून लगा कि ओफिस सुद्ध सुनट में पर हमार पास आ गाया। जब तक समाज के लोग मिले उनको तो उनको क्या बात है। चल्ले ऐसा से बिहार होना था तो बिहार के लिए बूला। तो किर ले ऐसा सी बात है तो बिएट खुल जागा तो हमा से ब्रशी ने बोले कि इसको और हम बोलें देरें, क्या होगा होगा हम दिहार के लिए जाएंगे। आज निह जाएंगे तो कश्वा है, तुमारे यहार नहीं कि देखने को कि महाराज है कि यहां से महाराज चले जाएंगे दियार करा के हम ध्यार करा देंगी अब हिंद्ध्थ प्रूज ए नहीं पहीं भी लगा ने छाएंगे अ हम उन्होंने महाराजी से बात की समाज़बलों ने जो पंदरवीस लोग आय थे झ理कों को अंडर कंशमु का मरी अंदर हрахा नहीं आपते में संतुच जी खड़े वे आबाद्दे में, हमारे समाज के उपन नीचे हों में, तो यह खुले फातक खुला, हमने नहीं खुला भई या, क्या करें, तो पात बजगा है, जो हमें चेहन नुगता हमें तीन चाह कुरसी रखें, और समाज के दो लोग और खड़े थे, हमारे पा समाज के लोगों ने देखा, तो समाज के लोगों ने देखा, क्या काम हो गया, हमने क्या काम हो गया, मैं देखा, तो क्या गेस लगा तो इतना बजगा, क्या गेस लगा तो गेस तो गेस तो टोड़ने में लगता है, तो इसके बाद गेस तो गेस तोड़ने में लगता है, तो वह लोई की गुतां से चलते पकरके तो छुलक जी गुतां से खोल के कुंजी भषाद के जेट खोला हम जेट खोल के देखा एक उन्दर कमड पहा था फाटा का से लटे के देया हम हम तो दनगा तो फोड़ जा तो उसके अंदर देखा पिछले 23 साल के दीख्षा जीवन में उन्होंने गजब की अपनी शेली तप त्याग से हर का दिल जीता है कलम के धनी लिखने में बॉलने में बचन के शेली एदी आनन देती कि हर कोई मंत्र बुत हो जाता हमने उनके विपन पिछले चाटू मासों के कुछ लोगों से बाचित की हर कोई उनकी प्रशंसा करते ठकता नहीं अरे ना जिसके पास धाम है ना कोई बरीगर है ना मकान है ना दुकान है ना साथ में परेवार है कुछ नहीं है तो वह आनन के तो याता करेगा फिर ऐसा क्या हो जाता है कि उन्हें इस रास्ते पर आकर इतना नीचे जाकर ये कदम उठाना पड़ जाता है हर कोई विस में और ये पैचान उनकी इसलिए होती है अंतिम संस्कार के दिश्य दिखिए आप इस समय 30-35 वीज़ दिए हैं बाकि 60-70 वीज़ लोग बाहर से आयोते है ये पैचान है उनके इस चत्र मासों के अंदर कितना आनद दिलाते थे ये पैचान करता है ऐसा क्या कदम जो हर को बचाते थे हर को प्रभावना करते थे वह ऐसे कदम को उठाने को मच्बूरू देता है अरे अगर सादू गल्दी करता है तो प्राशित उसका बहुत बड़ा इलाज है गुरू के पास जाओ प्राशित दिला दो समाज यही तो करतबे निवाता है लेकिन यहां पर ना गुरू के पास गए और ना प्राशित की बात कई यहां तो प्राइशित के बजाए प्रतारित किया गया कितना प्रतारित किया गया कि संत जो सब को समझाता है खुद ही समझने को नहीं मजबूर हो जाता है नीचे आजाता है यह पैचान कहती है कि समाज में कौन दोशी है हमें सामने लाना चाहिए नहीं तो यह गलती एक बार फिर हमारे अगले दर्वाजे को खोल देगी समाज समाज को समाज ना हुआ कहां पर कोई दोशी है यह हमें सब को निकाल कर समाज के सामने सब के सामने लाना होगा यह आत्म हत्या नहीं यह हत्या है हत्या की कैये समाज दूरा एक संत की हमारी बात पे मत ढ़क जाए गलत नहीं कह रहे यह कह रहे आरोप लगा रहे हैं एक आचारे वह आचारे जो उनके साथ बच्चपन में रही हैं स्कूल में एक साथ पढ़े हैं, एक साथ दिक्षाली है, एक चत्रमास इंदौर में कर रहे हैं, दूसरे पासवाड़ा में कर रहे हैं, आचारे विभव सागर्जी, 14 दिसंबर 1998 में पर दोनों ने दिक्षाली थी, एक ही आचारे विराक सागर्जी से, एक दोनों बड़े और इस बारे में आप सूसरी जीए, पर यह क्या क्या कहा, उसके कुछ अंश आपको दिखाते हैं, हैरान हो जाएंगे, रोंग टे खड़े हो जाएंगे, जब सही बात को सुनने में, हमारे हिम्मत निकल जाएगी, क्योंकि दोशी हम हैं, संत नहीं हैं, यह आत्म हत्या नहीं, य उनके हमने कुछ अंश आपको आज दिखाते हैं, पूरा वीडियो चलल मालश में के पास हैं, यह दिए सादू से कोई भी त्रोटी हो जाए, तो उसका गुरू तो जीवत है, गुरू के पास तो उसकी बात पहुचाना चाहिए थी, गुरू जी कुछ अपाय खुशते, ग क्योंकि इतना कठोर कदम एदी कुछ उटाया है, तो जरूर इतनी पीड़ा भी मिली होगी, क्या पीड़ा मिली होगी, कैसे बचनों की पीड़ा मिली होगी, कैसे बचनों के तीर उनके हिर्दय में जाके चुबे होंगे, किसने क्या बोला होगा, क्योंकि एक सामान नहीं, समाज के जो बरिष्ट और प्रमुक पदादिकारी होते हैं, वो नाजाने किस तरह की भासा से प्रताड़त करके, कितना तनाव में डाल करके, क्या कर सकते हैं, इसका एक अद्बुतिक दर्दनायक जो घटना हुई है, सिर्फ एक समाज द्वारा दी गई पीड़ा का परणा, सांस्त्रों में बताया है कि बालक की हत्या नहीं करना चाहिए, इस्त्री की हत्या नहीं करना चाहिए, साधू की हत्या नहीं करना चाहिए, लेकिन प्रत्यक्षिया परोग्ष रूप से इस समाज द्वारा की गई साधू की हत्या है भले ही परोग्ष रूप में हुई बले ही बचनों के रूप में हुई भले ही संकलेस तादे करके हुई लेकिन खुई तो समाज द्वारा अपने आपको कितना निर्दोस सिद्ध करोगे। यदि कुछ भी बात बनी थी, तो गुरुजन थे, और भी बड़े गुरुजन थे, लेकिन समाज स्यूम निर्णा लेकर के पहुँच जाए, और इतने तीब्र संकलेस में डाल दे, इतने तीब्र तनाव में डाल दे, कि सादू आंगे पीछे का भी कुछ ना सोच पाए, यदि किसी ना किसी प्रत्यक्ष्य परोग चुरूब में, कोई तुरुटी यदि दिखी भी ती या दिखती भी है, तो कहीं न कहीं अपनी बहुत दिख छमता का परेचाए दे थे, लेकिन समाज ने इसका कोई परेचाए ने दिया, एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, तीन दिन, जब कोई लगातार प्रताड़त किया जाए, कहीं न कहीं ये, जो इतनी बड़ी समश्या का कलंग के दी किसी माथे पर जाता है, तो है, सिर्फ समाज के माथे पर जाता है, भीया, तुमारी दो रोटियों का इतना बड़ा भुकतान, कि तुम किसी के प्राण ले लो, किसी की जीवन ले ले लो, उसकी विसुद्धी को नश्ट करके, उसको संकले स्ता में ड़ो दो, और उपना दर्द तुमसे व्यक्त न कर पाए, आज इमोबाइल मिला तो था उपकरण की रूप में, लेकिन हो गया हतियार की रूप में, प्रतीक माता पिता, इतने डरेव हैं, कि ना चाने कल हमारे बेटे से कोई तुर्टी हो गई, तो ये समाज किस तरह कच्चा चबाव जाएगा, किस तरह से खा लेगा, ये अब समाज पर भरोसा नहीं रहा, साथना में बिगन ऐसा उपस्थित कर दें, कि तुम अब साथना का अंती कर दिया, रतनत्रे को मार डाला, एक इंसान को नहीं मार डाला, तो उन्हें धर्म को मार डाला, धर्म की मूर्ती को मार डाला, तो ये कहें कि उन्हें स्यम कर लिया, स्यम, जब तक किसी दूसरे से संकलेस, दूसरे से पीड़ा, दूसरे से तनाव, ना मिले तब तक कोई ऐसा अपने आप हसी खुशी नहीं कर लेगा वो संकलेश किस ने दिया जिसने ये संकलेश दिया है जिसने ये तनाव दिया है उसने भगवान की हत्या कर दी जिसने संकलेश दिया है उसने अरहंत देव को मरा डाला पत्थर की प्रित्मा को तुम पूचता रहा अब भगवान जीवित भगवान को मार डाला पत्थरों की प्रित्माओं पर खोब जल चड़ाने वाले और सादू को लिल गई हो जाओगे पांचे कटे एक दूसरे की ढखलोगे किसी को पता नहीं पड़ेगा लेकिन कर्म सिद्दांद नहीं छोड़ देगा कभी न कभी तो कर्म सिद्दांद बताएगा कि किन ने इस तरह से प्रताड़त किया किन ने इस तरह से खोटे बचन बोले जिन खोटे बचनों को सादू नहीं सापाया सैनिक की तरह सादू का जीवन है एदि सडक पर चलते हैं, तो पूर्ण सुरक्षा नहीं, ओ तो चलो फिर भी अपना सावधान चरिया में आ जाएगा, लेकिन समाज के भीच में, धरमसाला के मद्ध में, मंदिर के भीतर एस्तिती घड़ जाए, तो इससे वड़े दर्द और कष्ट की कोई बात नहीं होगी, युगों युगों तक किस कलंक को धुया नहीं जा सकता, इतना वड़ा, एक लाख की आवादी जहां पर जैन समाज की हो, एक लाख से दो लाख की आवादी, इतनी विसाल जैन समाज की आवादी वाले सहर में, कि दो भी प्रवुद्ध आदमी होते हैं, तो इस साधू की ह ले लेते हैं बात को कहीं और मुड़ लेते हैं कि देवता उनके मंत्रों चार से आते हैं कहीं उनका द्वारा अनिश्टों नहीं किया उनका सेवेदार जो नौ साल से उनकी वफादारी से सेवा करता है जो हर काम में उनके साथ रहता है सांस मुनके साथ रहता है वह कुछ और बाते करता है कि अचारेशी अब चलना चाहिए समाज आफको बदनाम कर रहा है अगले दिनों कहता है मैंने तो ऐसा कहा ही नहीं था अचारेशी विवव सागर जी जो इस श्रंधाई सभा के दर बहुत कुछ कह रही है और दवा भी इस तरह के बनाया गया कि वह इसको नहीं दिखाए क्योंकि लगता है कि कहीं न कहीं चांच के बारे में आगे बात पड़ा देगा पर चैलल महालक्षमी गलत के सामने कभी जुका नहीं है और कोई खरीदर आ जाए कभी बिका नहीं है सच क्यों आच नहीं और कभ लंक लगा है उसका लंक को मिटाने के लिए और गलंज लोगों को जिनोंने प्रतारीत किया है जिनोंने यह आत्माध्या नहीं हद्या का स्वांगर चाहे उनको सामने लाना होगा फिर मिलेंगे गलाप के साथ एक बार फिर आपको पचीस सो अरतालीस फेश्री महामीर स्व